शिम्ला के संजोली में हालात उस वक्त नावपूर्ण बन गए जब प्रदशनकारी सरकों पर उतर गए मांग थी कि इस मस्जित को डिमोलाईश किया जाए चुकि अवैद इसे निर्मार के तोर पर देखा जा रहा है वहां के लोगों का कहना है कि मस्जित अवैद रूप से बनी है और इसलिए प्रशासन को यहां पर तुरंट आदे घंटे का यही काम है प्रदर्शन कारी ही कह रहे है कि आदे घंटे के अंदा इसे डिमोलाईश किया जाए वह प्रशासन की तरफ से पुलिस की तरफ से साब तौपक आ गया था कि धार 163 लगाई गई है यानि कि यहां पर पास से जादा लोग इखटा नहीं हो सकते परमीशन नहीं दी गई थी प्रदर्शन कारी को परमीशन के वाबजूद या पर जब प्रदर्शन कारी के लिए हंगामा खड़ा हो गया कई ऐसी बार इस्तिती हुई कि प्रदर्शन कारी और पुलिस के भी जड़ाप होई और ऐसे में पुलिस को लाटी चार्ट का सहारा तक लेना पड़ा है एक, दो, तीन, तीन बैरिकेट्स को तोड़के जब भीड आगे बढ़ने लगी, उगर होने लगी तो उसके बाद वाटर कैनन का भी इस्तमाल किया गया यानि आसो गैस के गोले भी चोड़े गए और इसके वाब्यूद जब आगे लगातार भीड बढ़ रही थी तो कई बार ऐसी इस्तिती आई कि फोलिस के हाथ पैर भी फूल गए दरसले कोई पहला मौका नहीं है जब यहाँ पर आको जाहिर किया गया हो प्रदर्शन कारी के तरफ से, लोकलाइट्स की तरफ से इस लोगों का साथ वपक कहना है कि प्रशासन आखिरकार हमारी मांगों को क्यों नहीं सुन रहा है कारवाई क्यों नहीं कर रहा है आखिरकार ये हालाद क्यों बने हुए हैं शिमला के संजोली को लेकर आपको ये पूरी स्टोरी बताते हैं और इसके पीछे का असल कारण बताते हैं दरसल 30 अगस्त का वो दिन था जब एक शक्स के साथ यहां पर मार पीट हुई 6 आरोपी थे जिसमें 5 आरोपी योपी के बताए गए और एक उत्राखन का बताए गया खबर ये मिली कि इन तीनों ने मस्जिद में जाकर अपने आपको चुपाया है जब ये बात लोगों तक पीछ पहुची तो उसके बाद लोगों का कहना था कि ये जो मस्जिद है या वैदरूप से बनाए गई है इसलिए डिमोलाईश किया दाना चाहिए लगातार ये मांग बढ़ती गई और ये मांग इतनी जारा बढ़ी कि सडक से लेकर सदन तक ये मामला उठा संग्राम वहाँ पर भी देखने को मिला खुद सुखु सरकार के जो कैबरेट मन्री है यानि कि अनिरोद सिंग उन्होंने कहा कि हाँ ये जो प्रदर्शन हुआ था ये बिलकुस सही है और ये जो जमीन है वो सरकार की है और इस पर ये मस्जिद बनाए गए है लिहाज़े अवैर है और उन्हें का कि वाकई कारवाई होगी ये अश्वासन भी दिया गया ये कोर्ट में मामला चल रहा है लेकिन इसकी वाबजूद यहाँ पर प्रदर्शन कारी ओग रहे है उनका साथतौप पर कहना है कि पहले यहाँ पर कारवाई होनी चाहिए मुख्यमंत्री य जुड़ा होए नहीं है राधनियतिक नहीं है बलकि यह जो मामला है जन्भावनाओं से जुड़ा है अब देखिए अब आप समझना होगा कि आखिरकार यह मामला इतना साथा क्यों बढ़ रहा है क्यों लोगों के अंदर गुस्सा है यह सिर्फ मामला अवैध मस्जिद य अब राध बढ़ रहा है और ऐसे लोगों की संक्या लगातार बढ़ रही है ऐसे में एक वेंडर नीती को लाने की भी यहां पर मांग रखी गई थी विपक्ष की तरफ से इस पे खुद क्याबिनेट मंत्रिया निरोज सिंग ने कहा कि हम नई नीती लेकर आएंगे ताकि जो बाहर से लोग आ रहे हैं उनकी पैचान हो सके उनका रेजिस्ट्रेशन हो के सत्यापन हो सके अपराधों पर लगान लगाई जा सके और दरसल वहां जो आसपास के लोग हैं जो शिबला में संजोली में रहते हैं उनका कहना है कि ये चीज हमें शक तब हुआ जब वहां और आते थे घरों में घुशते थे तो वह हिंदी नहीं बोल पाते थे और यही से शक जो घैरा होता गया लोगों का कहना है कि रोहिंग्यां है लोगों का कहना है ये मंगलादेशी आप राद बढ़ रहे हैं और इसलिए यहाँ पर सत्यापन जरूरी है बड़ी नीदी ला और इसलिए लोगों के अंदर बहुत जादा गुस्ता है अब देखना होगा कि सरकार ऐसे में क्या आगे कदम उठाती है